Namasker Dosto, तो आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला है कि जो Realme 11 Pro और जो Realme 11 Pro Plus China पे लॉन्च हुआ है उसके ऊपर एक वीडियो बनाने के लिए। अभी देखिए उसके ऊपर क्या स्पेसिफिकेशन होगा वो तो आपको ऑलरेडी मालूम है, बस थोड़ा सा एडिशन मुझे करना पड़ेगा, उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो कल बनाऊंगा। लेकिन उसके साथ एक स्पेशल स्मार्टफोन चाइना पे लॉन्च हुआ है जिसका नाम है Realme 11 5G। तो इस वीडियो में आपको इस Realme 11 5G के बारे में A to Z सारा इन्फॉर्मेशन दूंगा और ये भी मैं आपको बताऊंगा जिस प्राइस पॉइंट में आने वाला है तो क्या प्राइस पॉइंट का सबसे बेस्ट ऑलराउंड डिवाइस होगा या फिर इससे बेटर दूसरा कोई चॉइस अवेलेबल है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई बात का। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पे नए हैं और ऐसी टेक रिलेटेड वीडियो डेली देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा और जो बेल आइकॉन है उसे भी दबा देना जिससे कि ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहले तो हम बात करेंगे स्मार्टफोन के डिजाइन के बारे में। तो जैसे कि देख सकते हैं ये जो स्मार्टफोन आपको टोटल दो कलर पे मिलेगा, ऑरेंज और ब्लैक। अगर मैं अपना ओपिनियन देता हूं तो मुझे इसका जो डिजाइन बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगा। फोन का थिकनेस है 7.9 मिलीमीटर और वेट है 183 ग्राम और इसके पीछे का जो मटेरियल वो एक्चुअली है प्लास्टिक का बैक कवर। डिस्प्ले में आपको मिलेगा 6.43 inch full HD plus 90 hertz super AMOLED display, उसके साथ 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट, 1000 हर्ट्ज का instant touch sampling rate, 1000 nits का brightness, 20:9 aspect ratio, 91% screen to body ratio. तो इसका मतलब प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसका जो डिस्प्ले वो सच में ही बहुत ही बढ़िया है। प्रोसेसर की अगर बात करें उसमें आपको मिलेगा Dimensity 6020 5G processor और ये चीज ध्यान रखना कि ये जो प्रोसेसर वो Dimensity 700 का रिब्रांडेड वर्जन है। कैमरे में आपको मिलेगा 64 और 2 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा, उसके साथ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी। ये जो फोन आपको टोटल दो वेरिएंट पे मिलेगा, मतलब दो वेरिएंट पे चाइना पे लॉन्च हुआ है। एक है आपका 8 256 GB, दूसरा है 12 256 GB। RAM का क्वालिटी है LPDDR4X, memory पे आपको मिलेगा UFS 2.2 और उसके साथ डेडिकेटेड SD card slot, मतलब 2+1 कार्ड स्लॉट। बैटरी में आपको मिलेगा 5000 mAh battery, 33 वाट का चार्जर और USB Type-C का कनेक्टिविटी। तो इसके बाद हम इसके कुछ बाकी फीचर की अगर बात करें तो आपको इससे मिलेगा Android 13 out of the box, 3.5 mm jack, under display fingerprint sensor और इसमें डुअल स्पीकर तो नहीं मिलेगा कि Realme का जो 200% वाला स्पीकर फीचर वो आपको डेफिनेटली मिलेगा। तो जो सबसे मेन चीज है, ये जो स्मार्टफोन कब इंडिया पे आएगा, किस प्राइस में लॉन्च होने वाला है, तो देखिए अगले महीने मिडिल पे इंडिया पे कॉन्फर्म Realme 11 Pro और Pro Plus launch होने वाला है। प्रोबेबली अगले महीने के आखिर पे या फिर एक ही इवेंट पे जो Realme 11 5G हमें देखने को मिलेगा। और अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें, यही इसका सबसे डिसअपॉइंटिंग चीज है।
क्योंकि इसका जो 8 256 GB वाला जो वेरिएंट वो चाइना पे लॉन्च हुआ है 1600 युआन पे, मतलब इंडिया पे उसका मिनिमम प्राइस होगा 20,000 रुपए। और इसका जो 12 256 GB वाला वेरिएंट वो चाइना पे लॉन्च हुआ है 1800 युआन पे, मतलब इंडिया पे इसका मिनिमम प्राइस होगा 22,000 रुपए। तो इस जगह मैं ये चीज कहना चाहूंगा कि अगर इसका 464 GB variant India पे लॉन्च होता प्रोबेबली इसका प्राइस हो जाता 15,000 रुपए, जो कि डेफिनेटली इसका ठीक ठाक प्राइस रहता है। लेकिन क्योंकि इसका जो बेस वेरिएंट वो चाइना पे मिल रहा है 8 256 GB, तो मुझे नहीं लगता कि सेम प्राइस पॉइंट में ये जो स्मार्टफोन इंडिया पे उतना बढ़िया काम करेगा। चलिए अगर हम सोच लेते कि इसका एक 4 120 GB या फिर 464 GB variant अगर स्पेशल इंडिया के लिए लॉन्च होता है तो मैं मान लेता हूँ कि इसका प्राइस होगा 15,000। तो अगर हम उस 15,000 के हिसाब से देखते, डिस्प्ले इसका बहुत ही बढ़िया, छोटा सा डिस्प्ले, लेकिन उसके साथ आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, 128 का टच सैम्पलिंग रेट और 1000 हर्ट्ज का इंस्टेंट टच सैम्पलिंग रेट मिलेगा। मतलब डिस्प्ले इसका बहुत ही बढ़िया है, डिजाइन तो ऑलरेडी बहुत ही बढ़िया। प्रोसेसर यही इसका सबसे नेगेटिव चीज़ है, क्योंकि इसमें आपको मिलेगा डायमेंसिटी 6020 प्रोसेसर। अभी फॉर एग्जांपल अगर आज के दिन में कोई ब्रांड आपको डायमेंसिटी 700 15,000 में देगा तो लगभग सभी लोग कहेंगे कि ये जो फोन बहुत ही बेकार काम कर रहा है, टोटली बेकार प्रोसेसर है। मतलब लोगों को मालूम है कि डायमेंसिटी 700 वाले फोन का प्राइस होना चाहिए 12,000 के आसपास, लेकिन अभी ब्रांड एक्चुअली क्या कर रहा है, डायमेंसिटी 700 का 100% रिब्रांडेड वर्जन है डायमेंसिटी 6020। अभी उस प्रोसेसर को, मतलब इस नए प्रोसेसर के नाम पे इस डायमेंसिटी 6020 को इस्तेमाल कर रहा है, जिसका परफॉर्मेंस एग्जैक्टली डायमेंसिटी 700 के जैसा। और यही रीजन की वजह से हमें इसका प्राइस देखने को मिलेगा 15,000। मतलब 15,000 पे हमें मिलेगा एक्चुअली डायमेंसिटी 700 वाला स्मार्टफोन, जो कि बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं है। कैमरा इसका ठीक ठाक है, अगर 16 मेगापिक्सल सेल्फी होता और भी बेटर रहता, लेकिन फिर भी कैमरा इसका मैं कहूँगा ठीक ठाक है। रैम और स्टोरेज का क्वालिटी, क्वांटिटी, बैटरी, चार्जर, बाकी सब कुछ भी ठीक ठाक है। तो मतलब देखिए वीडियो का आखिर में ये चीज कहना चाहूंगा, अगर ये जो स्मार्टफोन इसका 464 GB वाला वेरिएंट इंडिया पे लॉन्च होता है 15,000 के नीचे, तो ये जो स्मार्टफोन इंडिया पे बिकेगा, वरना 8 256 GB वाला 20,000 का ये जो डायमेंसिटी 6020 वाला स्मार्टफोन इंडिया पे टोटली फ्लॉप होगा। तो अभी आप मुझे कम से जरूर बताना कि इस Realme 11 5G के बारे में आपका क्या कहना है। तो मिलता है अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.